क्लास स्टार्ट करने से पहले बता दूं, यदि आप राजस्थान RPSC किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो अभी डाउनलोड करें Unacademy एप्लीकेशन और उसमें RAJPAL10 कोड का यूज करें। अभी यहाँ पर छः महीने का फ्री यहाँ पर आपको subscription मिल जाएगा। लाइव क्लासेज, रिकॉर्डेड वीडियो वगैरह सारी सुविधा उपलब्ध मिलेगी। अभी डाउनलोड करें Unacademy app.
जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है मेरे सभी वर्दी के दीवानों का Study Exam Academy आपके अपने फेवरेट एजुकेशन चैनल पर। सभी साथी लाइव जुड़ जाएं। राजस्थान पुलिस कांस्टेबल वैकेंसी का हूबहू हम पेपर लेकर आ चुके हैं। जिस प्रकार से आपका एग्जाम में पेपर आएगा उसी के लेवल का लेकर आए हैं। राजस्थान जीके, महिला बाल अपराध, कंप्यूटर, इंडिया जीके, साइंस और करंट जीके सारा का सारा हम इस कवर क्लास में कवर करेंगे, रीजनिंग को छोड़कर। तो आप क्लास में अंत तक जुड़े रहें। अपना टेलीग्राम ग्रुप भी है, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। Study Exam Academy link description box में दिया हुआ है। मैं ज़्यादा समय नहीं लूँगा। पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है। यदि आपको राइट आंसर आ रहा है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। प्रश्न है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा राजस्थान के बाद सबसे बड़ा राज्य है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र। यहाँ पर ध्यान रखना, देखते ही सीधा आप राजस्थान आंसर मत बताना। पूछा गया है कि दूसरा राज्य, तो क्षेत्रफल में दूसरा सबसे बड़ा राज्य है आपका मध्य प्रदेश। कौन सा है? मध्य प्रदेश। गुरुजी पहला राज्य कौन सा है? पहला अपना राजस्थान है और दूसरे नंबर पर है अपना मध्य प्रदेश। राजस्थान क्षेत्रफल की दृष्टि में पूरे भारत में सबसे बड़ा राज्य है। राजस्थान का क्षेत्रफल है तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर, जो भारत के कुल क्षेत्रफल का दस पॉइंट चार एक यानी दस पॉइंट इकतालीस प्रतिशत है। ये भी आप ध्यान रखना। मध्य प्रदेश क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का दूसरा बड़ा राज्य है। मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल कितना है? तीन सौ आठ हजार वर्ग किलोमीटर, जो भारत के कुल क्षेत्रफल का नौ पॉइंट चार प्रतिशत है मध्य प्रदेश। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं। सेकंड प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है। जिस भी कॉन्स्टेबल को इसका आंसर आ रहा है वो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बिलास सिंचाई परियोजना का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? सवाई माधोपुर, अलवर, कोटा या उदयपुर। बिलास सिंचाई परियोजना का आपका संबंध है कोटा से। कहाँ से है? कोटा से। सी आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। जो भी कॉन्स्टेबल इसका आंसर सी बता रहे हैं उन सभी का तुक्के के साथ में राइट आंसर आ चुका है। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर लगा दिया गया है। निम्नलिखित में से कौन जयपुर और जोधपुर की स्थापना तिथि बताता है?
दयालदास की ख्यात, बांकीदास की ख्यात, मुहणोत नैणसीरी ख्यात या एकलिंग शिलालेख। जयपुर और जोधपुर की स्थापना तिथि हमें कहाँ पर देखने को मिलती है? तो ये आपको मिलेगी बांकीदास की ख्यात में। कहाँ मिलेगी? बांकीदास की ख्यात में। बी इज आपका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, कवि सूर्यमल मिश्रण की रचनाएं किस भाषा में है? हाड़ौती, ढूंढाड़ी, मेवाड़ी या मारवाड़ी। जो कवि है सूर्यमल मिश्रण, ये बूंदी के महाराव राम सिंह के दरबारी कवि थे। किसके दरबारी थे? ये राम सिंह जी के दरबार में रहते थे सूर्यमल मिश्रण। इन्होंने वंश भास्कर लिखा था। क्या लिखा था? वंश भास्कर, वीर सतसई, रूपावली आदि ग्रंथों की इन्होंने रचना की और इसका राइट आंसर एक नंबर हो जाएगा हाड़ौती। ये बूंदी के महाराजा के दरबारी थे, तो कोटा, बूंदी, झालावाड़ इधर आपकी हाड़ौती वाला बोली बोली जाती है, इसलिए इन्होंने रचना हाड़ौती में की। ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं। क्लास यदि अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। प्रश्न संख्या पाँच, चंद्रभागा का प्रसिद्ध मेला कहाँ लगता है? बूंदी, पुष्कर, केशोराय पाटन और झालरा पाटन झालावाड़। केशोराय पाटन भी बूंदी में ही है और पुष्कर आपका अजमेर जिले में है। तो चंद्रभागा का प्रसिद्ध मेला है और एग्जाम में पूछा जाता है। तो चंद्रभागा पशु मेले का आयोजन आपका झालरापाटन झालावाड़ में होता है। झालरापाटन झालावाड़ जिले में है। डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल मेरे जितने भी भावी कॉन्स्टेबल बब्बर शेर लाइव जुड़ चुके हैं वो एक बार क्लास को लाइक और शेयर करें। नेक्स्ट है कि प्रसिद्ध चित्र बनी ठणी का चित्रांकन किसने किया? साहिबदीन, गोपीराम, नागरीदास या निहाल चंद। आंसर क्या हो जाएगा? बनी ठणी का चित्रांकन, बनी ठणी का चित्र किशनगढ़ किस शैली में है? किशनगढ़ शैली में है। और ये चित्र आपका बनाया था निहाल चंद ने। किसने बनाया? गुरुजी निहाल चंद ने बनाया। चार नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। और एरिक डिक्सन ने इसे भारत की मोनालिसा भी कहा था। डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित है? पाबूजी का जन्म कोल्लू, तेजाजी का खड़नाल, मल्लीनाथ जी का गागरोन, रामदेव जी का रामदेवरा। कौन सा युग्म गलत है यहाँ पर वो बताना है। गलत युग्म कौन सा है? हाँ तो देखो जो पाबूजी राठौड़ थे लोक देवता, इनका जन्म हुआ था कोल्लू यानी कोल्लूमंड जोधपुर में। तो एक नंबर राइट हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट है। वीर तेजाजी जिन्होंने गायों की रक्षा करते हुए अपने प्राणों का बलिदान दे दिया, अपना सब कुछ न्यौछावर कर दिया। राइट आंसर हो जाएगा। तेजाजी का जन्म खरनाल में हुआ था, बिल्कुल राइट है। खरनाल आपका नागौर जिले में है। रामदेव जी का जन्म रामदेवरा रामदेव जी का जन्म कहाँ पर हुआ? रामदेवरा में नहीं हुआ था, लेकिन यहाँ पर ये रामदेवरा क्या है? रामदेवरा में रामदेव जी का मुख्य मंदिर है, जैसलमेर जिले में है, ये भी राइट हो जाएगा। मल्लीनाथ जी का गागरोन से क्या संबंध है? मल्लीनाथ जी मेसा नगर के शासक थे, बाड़मेर में लूणी नदी के किनारे तिलवाड़ा में इनका मुख्य मंदिर है, तो ये यहाँ पर आपका गलत हो जाएगा मल्लीनाथ जी वाला, बिल्कुल सी आपका राइट आंसर हो जाएगा जो यहाँ पर गलत दे रखा है। बहुत ही अच्छा। अगला प्रश्न, कटारगढ़ किस दुर्ग का भाग है? जोधपुर, गागरोन, अचलगढ़ या कुंभलगढ़? राइट आंसर हो जाएगा मेरे सभी कॉन्स्टेबल भाइयों का डी आपका करेक्ट आंसर होगा, कुंभलगढ़। कुंभलगढ़ का किला किस जिले में है? राजसमंद जिले में है। किस जिले में है? राजसमंद जिले में। ये मेवाड़ और मारवाड़ की सीमा पर बना हुआ है। कुंभलगढ़ का निर्माण महाराणा कुंभा ने अपनी रानी कुंभल देवी की स्मृति में 1448 से अट्ठावन ईस्वी में करवाया था और इसका शिल्पी था मंडन। एग्जाम में पूछा जाता है कुंभलगढ़ का किला, इसका शिल्पी कौन था? मंडन था। इस दुर्ग के भीतर एक अन्य दुर्ग है जिसे हम बोलते हैं कटारगढ़। क्या बोलते हैं? कटारगढ़। दुर्ग के अंदर दुर्ग है जिसे मेवाड़ की आंख भी कहते हैं। क्या कहते हैं? मेवाड़ की आंख भी इसे बोला जाता है। और यहीं पर अपने मेवाड़ के महाराजा राणा कुंभा यहाँ पर खड़े होकर अपना दृश्य देखते थे अपने राज्य का। अगला प्रश्न देखते हैं, आमेर महल में दीवान ए आम का निर्माण किसने करवाया? भगवान दास, मान सिंह, मिर्जा राजा जयसिंह, महाराजा सवाई जयसिंह। आमेर का जो महल है जयपुर में, इसमें दीवान ए आम का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया? मिर्जा राजा जयसिंह के द्वारा। सी आपका राइट हो जाएगा। जो भी मेरे भावी कॉन्स्टेबल भाई सी इसका आंसर बता रहे हैं उन सभी का तुक्के के साथ में राइट आंसर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न, राजस्थान के लांगुरिया गीतों का संबंध है। ये प्रश्न कॉन्स्टेबल एग्जाम में पहले पूछा भी जा चुका है। शीला देवी, करणी माता, बाण माता या केला देवी। राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर केला देवी। केला देवी का मंदिर कहाँ पर है? गुरुजी करौली जिले में है। कहाँ पर है? करौली जिले में है। गुरुजी इसका सुपड़ा साफ कर दो। बिल्कुल केला देवी का मंदिर करौली जिले के त्रिकुट पर्वत पर बना हुआ है। ये यादव वंश की कुलदेवी है। यहाँ लक्की मेला बढ़ता है तथा लांगुरिया गीत लांगुरिया गीत यहाँ पर गाए जाते हैं। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, चंद्रभागा मेला राजस्थान के निम्नलिखित में से किस जिले में आयोजित किया जाता है? कौन सा मेला? चंद्रभागा, जयपुर, झालावाड़, जैसलमेर या जालोर। चंद्रभागा पशु मेले का आयोजन हम पहले भी पढ़ चुके हैं, झालरापाटन झालावाड़ में होता है। बी आपका राइट हो जाएगा।
बिल्कुल राइट आंसर है और यहीं पर पशु मेला भी लगता है। अगला प्रश्न देखते हैं। संत पीर शाह अली और तुक नगीर ने 400 साल पहले मेवाड़ में किस ख्याल की रचना की? ख्याल भारमली, चांद नीलगिरी, तुर्रा कलंगी ख्याल या मीरा मंगल? प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा नंबर तीन, तुर्रा कलंगी ख्याल। तुर्रा कलंगी ख्याल के जो प्रवर्तक थे वो थे कौन थे? तुक नगीर और शाह अली। ये ख्याल राजस्थान के मेवाड़ क्षेत्र में काफ़ी लोकप्रिय है। उसको लोकप्रिय बनाने का श्रेय हमीद बेग को दिया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं और इसमें किसका प्रयोग किया जाता है? इस ख्याल में चंग वाद्य यंत्र का प्रयोग होता है। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन कोटा में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेता था? अलीबेग, कुशाल सिंह, जयदयाल या हीरालाल? राइट आंसर हो जाएगा कोटा में अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था, अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी उसका महत्वपूर्ण केंद्र था कोटा राजस्थान में। यहाँ पर 15 अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को जयदयाल और मेहराब खान ने विद्रोह किया। तो राइट आंसर यहाँ पर जयदयाल हो जाएगा। सी इज आपका करेक्ट आंसर। विद्रोहियों ने महारावल को नजरबंद कर दिया और पॉलिटिकल एजेंट मेजर बर्टन को, मेजर बर्टन और डॉक्टर कोटम की हत्या कर दी। यहाँ अंग्रेजों की बाद में सहायता के लिए करौली के शासक मदन पाल ने अपनी सेना भी भेजी थी। अगला प्रश्न देखते हैं, राजस्थान के किस गढ़ को धाराधरगढ़ के नाम से जाना जाता है? भटनेर का किला कहाँ पर है? भटनेर का किला हनुमानगढ़ में। गागरोन का किला झालावाड़ में है, ये एक जलदुर्ग है। रणथंभौर का किला सवाई माधोपुर। अगला है चौमुहागढ़ का किला। इसका राइट आंसर आपका डी हो जाएगा, चौमुहागढ़ का किला। चौमुहा, चौमू के किलो ये कहाँ पर है? चौमू में है। चौमू के किले को रघुनाथगढ़ भी कहा जाता है। चौमुहागढ़, धारा, धारगढ़, सामंती दुर्ग के नाम से जाना जाता है। इस दुर्ग का निर्माण करवाया था पंद्रह सौ निन्यानवे में ठाकुर करण सिंह ने, ठाकर के द्वारा बनाया गया। अगला प्रश्न है कि चांद बावड़ी कहाँ पर स्थित है? आमेर, सीकर, आभानेरी या तिलवाड़ा? चांद बावड़ी आपकी आभानेरी में है। कहाँ पर है? आभानेरी दौसा में है। किस जिले में है? दौसा जिले में। इसका निर्माण राजा चंद्र के द्वारा करवाया गया। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, मेरे सभी भावी कांस्टेबलों के सामने आ चुका है। सभी वर्दी के जवान दीवाने राजस्थान के किस संत और रामानंद के शिष्य अपने राज्य को त्याग कर गुरु मंडली में सम्मिलित हुए? धन्ना जी, जाम्बो जी, पीपा जी या संत रैदास?
इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा? संत पीपा। क्या हो जाएगा? संत पीपा जी। गागरोन के खींची शासक प्रताप सिंह राजपाट छोड़कर रामानंद के शिष्य बन गए और संत पीपा की छतरी गागरोन में ही आहू और काली सिंध नदियों के संगम पर संगम पर बनी हुई है। कौन कौन सी नदियों के संगम पर है? आहू और काली सिंध, जिसे स्थानीय लोग सामेल भी कहते हैं। इनकी गुफा टोडा गांव टोंक में है और इनका मंदिर है समदड़ी बाड़मेर में। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है। लोक देवता गोगा जी के थान यानी इनके मंदिर सामान्यतः किस पेड़ के नीचे बनाए जाते हैं? ये प्रश्न कई बार एग्जाम में आ चुका है। खेजड़ी, पीपल, बरगद या नीम। राइट आंसर एक नंबर हो जाएगा खेजड़ी। राजस्थान के मरुस्थलीय यानी पश्चिमी भाग में अधिकतर आपको खेजड़ी के वृक्ष देखने को मिलेंगे, जो सूखा इलाका है जहाँ पर बारिश कम होती है, ये सूखे इलाके में रहती है खेजड़ी, ज़्यादा देखने मिलेगी आपको। जैसे नागौर है, जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर, इधर ज़्यादा मिलेगी आपको खेजड़ी। यहाँ पर बात करें हम गोगा जी की, जो लोक देवता है गोगा जी, इनके पिता का नाम जेवर तथा माता का नाम बाछलदे था। इनका जन्म ददरेवा चूरू में हुआ था। गोगा गोगा जी का जन्म कहाँ पर हुआ था? ददरेवा चूरू जिले में इनका जन्म होता है। इनके जो भोपा होते हैं वो नाइक जाति के होते हैं। इनका जो प्रसिद्ध मंदिर है वो है गोगा मेड़ी, हनुमानगढ़ जिले में। इनका मंदिर वैसे ददरेवा चूरू में भी है, लेकिन इनका प्रसिद्ध जो मंदिर है वो गोगा मेड़ी हनुमानगढ़ में है, जहाँ बड़ा मेला लगता है, जिसे धुरमेड़ी भी कहा जाता है। ये मंदिर मकबरिया शैली में बना हुआ है, जिस पर बिस्मिल्लाह भी लिखा हुआ है। और इनका थान मुख्यतः जो मंदिर होता है, जो देवरा होता है, वो खेजड़ी वृक्ष के नीचे होता है। गोगा जी ने महमूद गजनवी से युद्ध किया था और महमूद गजनवी ने ही गोगा जी को जहार पीर की उपाधि दी थी। युद्ध करते हुए इनका सर तो गिर गया था ददरेवा चूरू में, सिर इनका कट गया था, फिर भी सूरा जूझ रहा था, सूरा युद्ध कर रहा था। सूरा युद्ध करता करता कहाँ चला गया? गोगा मेड़ी चला गया। और महमूद गजनवी ने जब इनकी वीरता देखी तो इन्हें जहार पीर की उपाधि दी। अगला प्रश्न देखते हैं, कुदरत सिंह को किस हस्तकला में महारत के लिए पद्मश्री से अलंकृत किया गया? कुदरत सिंह को तो इनको दिया गया मीनाकारी कला के लिए। किसके लिए? मीनाकारी के लिए। 1965 में भारत सरकार द्वारा मास्टर क्राफ्ट पर्सन के राष्ट्रीय पुरस्कार से भी इन्हें सम्मानित किया गया और 1988 में इन्हें पद्मश्री भी मिला। अगला प्रश्न देखते हैं, मोहम्मद शाह और साहिब राम किस राजस्थानी चित्रकला शैली के प्रसिद्ध चित्रकार थे? जयपुर, बूंदी, अलवर या उदयपुर? राइट आंसर आपका हो जाएगा जयपुर।
मोहम्मद शाह और साहिब राम जयपुर चित्रशैली के प्रसिद्ध चित्रकार थे। जयपुर शैली पर मुगल शैली का प्रभाव हमें देखने को मिलता है। किस शैली का प्रभाव मिलेगा? मुगल शैली का। सवाई जय सिंह के समय उस शैली का स्वतंत्र विकास हुआ तथा सवाई प्रताप सिंह का काल इस शैली का स्वर्ण काल कहलाता है। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है किसका काल स्वर्ण काल कहलाता है, तो सवाई प्रताप सिंह का काल। और ईश्वरी सिंह के समय साहिब राम ने राजाओं के आदम का चित्र भी बनाए। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, स्थिरता के साथ विकास और आत्मनिर्भरता किस योजना का लक्ष्य है? तृतीय पंचवर्षीय योजना, चतुर्थ पंचवर्षीय योजना, पांचवी योजना या छठवीं? राइट आंसर हो जाएगा दो नंबर, चतुर्थ पंचवर्षीय योजना। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं। मेरे सभी वर्दी के दीवाने लाइव जुड़ चुके हैं क्लास में। सोम, कमला और अंबा सिंचाई परियोजना कहाँ पर स्थित है? बूंदी, कोटा, डूंगरपुर और बांसवाड़ा। एग्जाम में कई बार पूछा जाने वाला प्रश्न, सोम, कमला और अंबा सिंचाई परियोजना डूंगरपुर जिले में है। किस जिले में है? बिल्कुल डूंगरपुर जिले में है। सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। और इसके अंदर जो नदी है जिसका जलीय स्रोत प्रमुख है वो आपकी है सोम नदी। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन हनुमानगढ़ व चूरू जिलों जिलों के लिए जल का स्रोत है? हनुमानगढ़ और चूरू जो जिले हैं इनमें पानी कहाँ से आता है? कंवरसेन लिफ्ट नहर द्वारा, गुरु जम्बेश्वर लिफ्ट नहर, चौधरी कुंभाराम लिफ्ट नहर, पोकरण लिफ्ट नहर। राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा चौधरी कुंभाराम लिफ्ट नहर। सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यह सबसे लंबी लिफ्ट नहर है। यह हनुमानगढ़, चूरू और झुंझुनू जिलों में जल का प्रमुख स्रोत है। अगला प्रश्न देखते हैं, रा-, निम्नलिखित राष्ट्रीय राजमार्गों में से कौन सा एक राजस्थान में अजमेर को बीकानेर से जोड़ता है? तो राइट आंसर हो जाएगा एनएच नेशनल हाईवे 89। राष्ट्रीय राजमार्ग 89 अजमेर, नागौर, बीकानेर तीन जिलों से गुजरता है। इसकी लंबाई 278 किलोमीटर है। यह एनएच अजमेर व बीकानेर शहरों को आपस में जोड़ता है। बहुत ही शानदार प्रश्न आपसे पूछा गया है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि रेड क्लिफ रेखा का राजस्थान में विस्तार है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है। रेड क्लिफ रेखा इसका राजस्थान में विस्तार किन किन जिलों में है? राइट आंसर क्या होगा? इनका विस्तार आपको मिलेगा हिंदूमल कोट गंगानगर से लेकर बाखासर बाड़मेर तक। एक नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। सबसे ऊपरी भाग, ऊपरी जो जिला है गंगानगर उसका हिंदूमल कोट, और सबसे नीचे दक्षिण में बाखासर बाड़मेर तक।
रेड क्लिफ रेखा भारत और पाकिस्तान दो देशों के मध्य अंतर्राष्ट्रीय सीमा है। पाकिस्तान के साथ भारत के इसके चार राज्य सीमा बनाते हैं, जम्मू कश्मीर, पंजाब, राजस्थान और गुजरात। राजस्थान में इसकी जो लंबाई है रेड क्लिफ रेखा की या पाकिस्तान बॉर्डर की, वो 1070 किलोमीटर है। बहुत ही शानदार। राजस्थान के चार जिले इसकी सीमा बनाते हैं, श्री गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर और बाड़मेर। बहुत ही शानदार। अगला प्रश्न देखते हैं मेरे बब्बर शेरू। अगला प्रश्न है कि चूलिया जलप्रपात के नीचे की ओर राजस्थान में कौन सा बांध बना हुआ है? जवाहर सागर, गांधी सागर, राणा प्रताप सागर या नागल बांध? राइट आंसर हो जाएगा राणा प्रताप सागर बांध। सी इज आपका करेक्ट आंसर। चंबल नदी पर चार बांध बने हुए हैं, कोटा बैराज, जवाहर सागर, राणा सागर, राणा प्रताप सागर और गांधी सागर। गांधी सागर बांध मध्य प्रदेश में है, जबकि अन्य जो तीनों बांध है, कोटा बैराज, जवाहर सागर और राणा प्रताप सागर, ये राजस्थान में स्थित है। चूलिया जलप्रपात चित्तौड़गढ़ जिले के भैंसरोडगढ़ में है। ये राजस्थान का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। कौन सा? चूलिया जलप्रपात राजस्थान का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। इसके नीचे चित्तौड़गढ़ जिले में ही राणा प्रताप सागर बांध बना हुआ है। अगला प्रश्न देखते हैं, कांकरेज की एक नस्ल है, ऊंट, बकरी, भैंस या गाय? तो राइट आंसर हो जाएगा गाय की। किसकी नस्ल है? गाय की है, कौ की है। बहुत ही बढ़िया। गोवंश की दृष्टि से राजस्थान का देश में पांचवा स्थान आता है। राजस्थान में सर्वाधिक गायें उदयपुर जिले में पाई जाती है। राजस्थान में मुख्यतः राठी, थार पारकर, नागौरी, कांकरेज, गिर, हरियाणवी, मेवाती आदि नस्ल की गायें राजस्थान में देखने को आपको मिलेगी। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है। आर्थिक और सांख्यिकी निदेशालय राजस्थान के निदेशक कौन है? अशोक गहलोत जो कि राजस्थान के मुख्यमंत्री है, ओम प्रकाश बैरवा, शांति धारीवाल, रूप राय भारद्वाज। करेक्ट आंसर हो जाएगा शांति धारीवाल। सी इज आपका करेक्ट आंसर। ध्यान रखना मंत्रिमंडल थोड़ा चेंज हो गया है, तो इन करंट जी के वाले प्रश्नों को एक बार वापस देख लेना, इनमें थोड़ा चेंजिंग हो सकता है। निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ जालोर शासकों की उपलब्धि के बारे में बताता है? पृथ्वीराज विजय, प्रबंध चिंतामणि, हमीर महाकाव्य, कान्हड़देव प्रबंध। राइट आंसर हो जाएगा आपका जालोर के शासकों के बारे में आपको बताएगा कान्हड़देव प्रबंध। डी राइट आंसर है। कान्हड़देव प्रबंध ग्रंथ की रचना है पद्मनाभ। आपने नाम सुना होगा, क्या नाम है? पद्मनाभ।
तो कान्हड़देव जो प्रबंध ग्रंथ है इसकी रचना किसने की थी? पद्मनाभ के द्वारा की गई, ये आप ध्यान रखना। इसके लेखक कौन है? बहुत ही शानदार। ये ग्रंथ जालोर के शासक थे जो चौहान, उन चौहानों की उपलब्धियों के बारे में बताता है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, राजस्थान का कौन सा जिला अजरक प्रिंट के लिए प्रसिद्ध है? बीकानेर, जैसलमेर, भरतपुर या बाड़मेर? राइट आंसर हो जाएगा आपका बाड़मेर। बाड़मेर जिला अजरक प्रिंट व मलीर प्रिंट के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट अगला प्रश्न स्क्रीन पर आ चुका है, मारवाड़ रा परगनारी विगत का लेखक कौन है? दयालदास, चारण शिवदास, मुणोत नैणसी या पद्मनाभ? पद्मनाभ आपके किसके लेखक है? अभी हमने बात की थी कान्हड़देव प्रबंध ग्रंथ के। और मारवाड़ रा परगनारी विगत के लेखक कौन है? राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर मुणोत नैणसी। ये मुणोत नैणसी किसके दरबारी कवि थे? जोधपुर के शासक जसवंत सिंह के। किसके थे? जोधपुर के शासक जसवंत सिंह के दरबारी थे। मुंशी देवी प्रसाद ने इन्हें राजपुताने का अबुल फजल भी कहा है। यदि आपको पूछे कि राजपुताने का, राजस्थान का अबुल फजल कौन है, तो ये अबुल फजल आपके मुणोत नैणसी है। किसने कहा था? मुंशी देवी प्रसाद ने। इन्होंने मारवाड़ परगनारी विगत तथा नैणसी ख्यात की रचना की। बहुत ही शानदार। अगला प्रश्न देखते हैं, गोरा बादल महल और नवलखा बुर्ज कहाँ पर स्थित है? बहुत ही बढ़िया प्रश्न, शानदार प्रश्न पूछा गया है। चित्तौड़गढ़, कुंभलगढ़, जालोर या रणथंभौर किस दुर्ग में है? तो राइट आंसर एक नंबर हो जाएगा, राजस्थान का सबसे बड़ा दुर्ग चित्तौड़गढ़ का दुर्ग। गढ़ तो चित्तौड़गढ़, बाकी सब गढ़ैया कहा जाता है। चित्तौड़गढ़ दुर्ग को दुर्गों का सिरमौर, राजस्थान का गौरव इसे कहा जाता है। इस दुर्ग का निर्माण चित्रांगद मौर्य ने गंभीरी और बेड़च नदियों के संगम पर और मेसा के पठार पर इसका निर्माण करवाया गया। बहुत ही शानदार जबर क्या दुर्ग बनाया रे चित्रांगद मौर्य ने। चित्रांगद मौर्य ने क्या शानदार दुर्ग बनवाया, राजस्थान का सबसे बड़ा दुर्ग निर्माण करवाया। किन नदियों के संगम पर है? तो ये गंभीरी और बेड़च नदियों के संगम पर है। और किसके ऊपर इसको बनाया गया? मेसा के पठार के ऊपर इसको बनाया गया ताकि शत्रु से रक्षा हो सके। इस दुर्ग में क्या-क्या देखने को मिलता है? इसमें आपको विजय स्तंभ देखने को मिलेगा। इसके अलावा विजय स्तंभ जो कि राजस्थान पुलिस की वर्दी पर लगा हुआ, आपको इसका चिन्ह, इसका लोगो आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा भीमतल कुंड, मीरा मंदिर, गोरा बादल का महल आपको मिलेगा। बिल्कुल नवलखा बुर्ज ये भी इसी में ही है। और फत्ता सिसोदिया की छतरी, संत रैदास की छतरी, संत रैदास की छतरी कई बार पूछी जाती है। इसके अलावा कीर्ति स्तंभ, विजय स्तंभ। बिल्कुल अगला प्रश्न देखते हैं, अमृता देवी के नाम से वन्य जीव उद्यान किस जिले में है? पाली, जोधपुर, जालोर या चूरू? राइट आंसर क्या हो जाएगा? दो नंबर हो जाएगा जोधपुर।
अगला प्रश्न देखते हैं, संत लालदास के लिए अच्छी तरह से जाने जाते हैं। संत लालदास ये आपके किस जाति के थे? ये मेव जाति के थे। किस जाति के थे? मेव जाति का। इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? धौलीदू अलवर जिले में हुआ था और इनकी मृत्यु हुई थी नगला गांव भरतपुर में। इनका समाधि स्थल है शेरपुर अलवर में। गुरुजी पूरी जानकारी दोगे क्या? पूरा सुपड़ा साफ कर दूंगा बिल्कुल। इनको इस संप्रदाय में शामिल होने के लिए ध्यान रखना, इस संप्रदाय में शामिल होने के लिए इनका मुंह, इसका जो मुंह है इनका, उसको काला किया गया, गले में जूते और चप्पलों की माला पहनाई गई, गधे पर बिठाया गया, फिर इनको घुमाया गया। राइट आंसर क्या हो जाएगा? सांप्रदायिक सद्भाव। बिल्कुल सांप्रदायिक सद्भाव आप समझ गए होंगे। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन दादूपंथी उप संप्रदाय नहीं है? खालसा, नाग, खाकी या चंडाल? राइट आंसर चार नंबर हो जाएगा चंडाल। संत दादू, संत दादू का जन्म हुआ था अहमदाबाद में। अहमदाबाद कहाँ पर है? गुजरात में है। अहमदाबाद में संत दादू का जन्म हुआ। राजस्थान में उनकी मुख्य पीठ मिलेगी आपको, कहाँ पर मिलेगी? नरैना जयपुर के अंदर। ध्यान रखना, नरैना जयपुर में इनकी मुख्य पीठ है। इन्हें राजस्थान का कबीर कहा जाता है दादू को। अरे संत दादू को राजस्थान का कबीर कहा जाता है। दादू के मंदिर को दादू द्वारा कहा जाता है। सत्संग को क्या कहा जाता है? पूछा गया है। सत्संग को कहा जाता है अलख दरीबी। और इनके तथा शिष्य बनाने वाले चेला, जो शिष्य होते हैं, चेला होते हैं, उन्हें मुंडना कहते हैं। क्या कहते हैं? मुंडना। अगला प्रश्न देखते हैं, लंबा ना हो प्रश्न, ज्यादा समय ना हो। महाराणा राज सिंह ने मारवाड़ के किस शासक को मुगलों के विरुद्ध आश्रय दिया? जसवंत सिंह, अजीत सिंह, अनूप सिंह, अभय सिंह। राइट आंसर हो जाएगा अजीत सिंह। महाराणा राज सिंह, जिसे हम कहते हैं कटी कातू, इन्होंने नाथद्वारा तथा द्वारकाधीश मंदिरों का निर्माण भी करवाया। जोधपुर के महाराजा जसवंत सिंह की मृत्यु के बाद अजीत सिंह को औरंगजेब ने शासन बनाने से, शासक बनाने से मना कर दिया। तब राज सिंह ने मुगलों के विरुद्ध अजीत सिंह को आश्रय दिया तथा इसे मुगलों के विरुद्ध मेवाड़ मारवाड़ गठबंधन माना गया। अगला प्रश्न देखते हैं, अजमेर की कौन सी महिला राजनीतिक एवं सामाजिक कार्यकर्ता थी जिन्हें उनकी गतिविधियों के कारण मेवाड़ एवं बूंदी राज्यों में निर्वासन किया गया? कोकिला देवी, शकुंतला देवी, अंजना देवी चौधरी, सत्यवती शर्मा। राइट आंसर हो जाएगा अंजना देवी चौधरी। इस चौधरी को कौन नहीं जानता? गुरुजी सभी जानते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, विमल शाह द्वारा निर्मित प्रसिद्ध जैन मंदिर कहाँ पर है? रणकपुर, पाली, ओसिया या देलवाड़ा?
राइट आंसर हो जाएगा देलवाड़ा। चार डी नंबर आपका बिल्कुल राइट है। देलवाड़ा में पांच प्रमुख जैन मंदिर हैं, उनमें एक मंदिर है विमल साई जैन मंदिर। इसका निर्माण चालुक्य राजा भीम के मंत्री विमल शाह के द्वारा करवाया गया, जिसके शिल्पी कीर्तिधर थे। बिल्कुल अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, अहिरवाटी और मेवाती बोलियां निम्न में से किस वर्गीकरण में आती है? पश्चिमी राजस्थानी, उत्तरी पूर्वी राजस्थानी, मध्य पूर्वी राजस्थानी, दक्षिणी राजस्थानी। राइट आंसर हो जाएगा उत्तरी पूर्वी राजस्थानी। मेवाती बोली अलवर भरतपुर के मेव क्षेत्र में बोली जाती है। बहुत ही शानदार। अगला प्रश्न देखते हैं, राजस्थान में राजनीतिक गतिविधियों के संचालन हेतु सर्वप्रथम किस राज्य में 1934 में प्रजामंडल की स्थापना की गई? जोधपुर, कोटा, मेवाड़, अलवर। राइट आंसर हो जाएगा जोधपुर। जयनारायण व्यास ने 1934 में जोधपुर प्रजामंडल का गठन किया तथा भंवरलाल को उसका अध्यक्ष बनाया। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपको सुमेलित करना है। गुरुजी ये का प्रश्न है, ये वो प्रश्न है जिसका आप सभी को इंतजार था। सही युग्म सुमेलित करना है। जसनाथ जी, शीतला जी, जाम्भो जी और जीण माता। गुरुजी जसनाथ जी की प्रमुख पीठ है, कहाँ पर है जसनाथ जी की? बिल्कुल कातरियासर बीकानेर में है। शीतला माता, शीतला माता का प्रसिद्ध मंदिर है चाकसू जयपुर में, बिल्कुल चाकसू जयपुर राइट है। जाम्भो जी की मुख्य पीठ है मुकाम नोखा, बिल्कुल सही मिलान किया हुआ है मुकाम नोखा। जीण माता का मंदिर है रेवासा सीकर, कहाँ पर है? रेवासा सीकर। तो इस प्रकार से अब नीचे आप मिलान कर लेना जो भी कूट दिए हुए हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, कालीबंगा से हड़प्पा पूर्व की सभ्यता के मिलते जुलते अवशेष पाकिस्तान के किस स्थान पर मिले हैं? राइट आंसर हो जाएगा कोट डिगी। कहाँ पर मिले हैं? कोट डिगी। सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। कालीबंगा कहाँ पर है? हनुमानगढ़ जिले में है। अगला प्रश्न देखते हैं, नवल सागर तालाब कहाँ पर स्थित है? कोटा, बूंदी, जयपुर या अलवर? नवल सागर तालाब आपका है बूंदी में। कहाँ पर है? बूंदी में। इसके अलावा जैत सागर, कनक सागर, ये सारे यहीं पर है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित संतों में से कौन से संत जन्म से मुसलमान थे? मावजी, दादूदयाल, लालदास या चरणदास? राइट आंसर क्या हो जाएगा? संत लालदास। सी आपका राइट आंसर हो जाएगा।
इनका जन्म अलवर जिले के धोलीडूब में हुआ था और एक मुस्लिम घर में हुआ था। इनकी मृत्यु नगला गांव भरतपुर में हुई। इनकी समाधि शेरपुर अलवर में है। प्रत्येक लालदासी साधु स्वयं कमाकर खाता है। ये साधु खुद कमाकर खाते हैं, ध्यान रखना, किसी पर भी आश्रित नहीं रहते। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किसको अर्ध चंद्राकार बालू का स्तूप कहते हैं? अर्घ, बरखान, सीप या अनुप्रस्थ? राइट आंसर हो जाएगा बरखान। अर्ध चंद्राकार बालू का स्तूप बरखान कहलाते हैं। ये सर्वाधिक शेखावाटी क्षेत्र में पाए जाते हैं और इनकी गति भी सर्वाधिक होती है। इनमें सर्वाधिक मरुस्थलीकरण भी देखने को मिलता है। भी आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 45, निम्नलिखित में से कौन सी प्रमुख खारे पानी की झील लूणी बेसिन में स्थित है? नक्की झील, सिलीसेढ़, तिलवाड़ा, पंचपदरा। राइट आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा पंचपदरा झील। डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये आपकी कहाँ पर है? बाड़मेर में है। लूणी नदी की बात करें हम, लूणी बेसिन में लूणी नदी, तो ये आपकी नागपाड़ अजमेर जिले से निकलती है और ये कच्छ के रण गुजरात में जाकर मिल जाती है। इसका बेसिन अजमेर से नागौर, जोधपुर, पाली, बाड़मेर और जालोर क्षेत्र में है। उसी लूणी बेसिन में खारे पानी की झील जो पंचभद्रा बाड़मेर में स्थित है और नक्की झील आपकी कहाँ पर है? माउंट आबू सिरोही में है। सिलीसेढ़ अलवर में है। तलवाड़ा झील ये आपकी लूणी बेसिन में, इनका कोई संबंध नहीं है इन तीनों का। अगला प्रश्न देखते हैं, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? गुरुजी ये कैसा प्रश्न है? प्रश्न तो बहुत ही शानदार है दोस्तों और आपका आंसर भी बहुत ही तगड़ा आना चाहिए। क्या आना चाहिए? आंसर भी तगड़ा आना चाहिए। देखते हैं किस किस का राइट आंसर आता है। बिल्कुल चार ऑप्शन आपके सामने है और सभी विद्यार्थी इसका आंसर बताएं देंगे कमेंट बॉक्स में। मानवाधिकार आयोग के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? देखते हैं देखिए किस किस का करेक्ट आंसर आता है। बिल्कुल भी आपका राइट आंसर हो जाएगा जस्टिस एच एल दत्तू। अगला प्रश्न है, बाल अपराध के प्रतिपादक कौन है? इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा? सीजर लाम्ब्रोसो। ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, ये बा, महिला बाल अपराध के प्रश्न है, बाल अपराध में मनोवैज्ञानिक कारण के समर्थक कौन है? तो ये आपके है, कौन है? सिंगम, बिल्कुल फ्राइड। ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मनोवैज्ञानिक की दृष्टि से बाल अपराध की आयु कितनी है? बाल अपराध की आयु कितनी मानी गई है? बाल अपराध की आयु मानी गई है सात से पंद्रह वर्ष। सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि बाल गृह सुधार भारत में कब व कहां पर स्थापित किए गए? बाल अपराध गृह भारत में कब और कहां पर स्थापित किए गए? कलकत्ता, दिल्ली, राजस्थान। राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे साथियों?
राइट आंसर बिल्कुल एक नंबर हो जाएगा, 1930 में कलकत्ता में। कहाँ पर? कलकत्ता में। अगला प्रश्न देखते हैं, बाल अपराधी की आईक्यू कितनी होती है? औसत, औसत से कम, अधिक। ये सभी प्रश्न महिला और बाल अपराध के ध्यान रखना। बाल अपराधी की आईक्यू होती है आपकी कितनी होती है? उपरोक्त सभी, औसत, औसत से कम, औसत से अधिक। अगला प्रश्न देखते हैं, बच्चों के खिलाफ होने वाले अपराधों से संरक्षण के लिए पोक्सो अधिनियम कब पारित किया गया? यह प्रश्न किसी का गलत नहीं होना चाहिए भाई, पोक्सो अधिनियम वाला। महिला बाल अपराध का कोई भी प्रश्न गलत नहीं होना चाहिए। 2012 में किया गया, सी आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, बच्चों के खिलाफ होने वाले अपराध को कम करने के लिए आप क्या समझ सकते हैं या आप क्या कर सकते हैं? गुरुजी बाल शिक्षा को बढ़ावा देंगे, अभिभावकों को बच्चों को लेकर जागरूक करेंगे, बच्चों को कानूनी अधिकार दिलाएंगे, उपरोक्त सभी। राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी। सारे प्रयास आपको करना है। कौन सा अधिनियम महिलाओं और बच्चों को शाम सात बजे से सुबह छः बजे तक काम पर नहीं लगाने का प्रावधान करता है? महिलाओं और बच्चों को शाम को सात बजे से लेकर सुबह छः बजे तक काम पर नहीं लगाया जा सकता। कौन सा अधिनियम? यदि आपके साथ ऐसा कोई कर रहा है, आपको कोई काम पर लगा रहा है नाइट में, तो बिल्कुल आप शिकायत कर सकते हैं। राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक नंबर हो जाएगा, खान अधिनियम उन्नीस सौ बावन। अगला प्रश्न देखते हैं, घरेलू हिंसा के खिलाफ होने वाले अपराध में शामिल है। घरेलू हिंसा महिलाओं के साथ होने वाले अपराध में क्या क्या शामिल है? घरेलू हिंसा, बलात्कार, कार्यस्थल पर छेड़खानी, उपरोक्त सभी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सभी का राइट आंसर उपरोक्त सभी हो जाएगा। एक तो महिला के साथ घर पर हिंसा होती है, बलात्कार किया जाता है, कोई महिला कहीं पर कार्य कर रही है वहाँ पर उसके साथ छेड़खानी की जाती है, तो उसके लिए कठोर सजा का प्रावधान किया गया है। ये महिला बाल अपराध के प्रश्न थे। आपके कितने राइट हुए हैं कमेंट बॉक्स में बताना भाई। दस परसेंट थे और पैंतालीस परसेंट हमने कवर किए किसके? राजस्थान जीके के। दस परसेंट महिला बाल अपराध के, पचपन परसेंट हम कवर कर चुके हैं। पचपन में से आपके कितने राइट हुए हैं मेरे बब्बर शेरू, आप बिल्कुल कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। अगला प्रश्न देखते हैं, ये लो, भारत में तटरक्षक संगठन की स्थापना किस वर्ष हुई? अब बताओ देखिए राइट आंसर क्या हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया प्रश्न पूछा गया है एग्जाम की दृष्टि से, एग्जाम के लेवल का प्रश्न है बिल्कुल। भारत में तटरक्षक संगठन की स्थापना उन्नीस सौ अठहत्तर में की गई। कब हुई? उन्नीस सौ अठहत्तर में। अगला प्रश्न देखते हैं, संविधान के उल्लंघन के लिए राष्ट्रपति के विरुद्ध महाअभियोग कार्रवाई किसने शुरू की जा सकती है? किसमें शुरू होगी? संसद के किसी सदन में, लोकसभा में, राज्यसभा में या उच्चतम न्यायालय में? राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति के विरुद्ध महाअभियोग की कार्रवाई संसद के किसी भी सदन में शुरू की जा सकती है। ये आपका राइट आंसर हो जाएगा।
यहाँ बात करें लोकसभा की तो लोकसभा को निम्न सदन या अस्थायी सदन माना जाता है। राज्यसभा की बात करूं तो राज्यसभा को उच्च सदन या ऊपरी सदन कहा जाता है। उच्चतम न्यायालय भारत का कार्य क्षेत्र संपूर्ण भारत है, इसलिए उच्चतम न्यायालय भारत के सर्वोच्च न्यायालय के रूप में ही कार्य करता है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस देश में सर्वाधिक जीवन संभावित है? डेनमार्क, जापान, अमेरिका या स्विट्जरलैंड? राइट आंसर हो जाएगा जापान। क्या हो जाएगा? जापान देश में सर्वाधिक जीवन संवाहित है। बहुत ही बढ़िया प्रश्न गुरुजी, जापान जाके आऊंगा, जरूर जाना मेरे शेर, अरे जरूर जाना भाई, जरूर जाना, बिल्कुल। अब मुझे ये बताओ आप, मैं एक कुछ प्रश्न और इसी प्रश्न में से पूछ लेता हूँ। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय है आपका कहाँ पर है? जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। 1919 में इसकी स्थापना हुई थी। बहुत ही बढ़िया। और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय कहाँ पर है? इसका है वाशिंगटन डीसी, यानी संयुक्त राज्य अमेरिका में है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में सूचना का अधिकार अधिनियम कब अधिनियमित किया गया? सूचना का अधिकार 5 जून 2005 को किया गया। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? एक नंबर हो जाएगा, 5 जून 2005 होगा, ध्यान रखना। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में लिग्नाइट का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? तो भारत में केरल, तमिलनाडु, राजस्थान, केरल, तमिलनाडु, राजस्थान या गुजरात। लिग्नाइट कोयले का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? तमिलनाडु है, तमिलनाडु राज्य है। बहुत ही बढ़िया। इसकी राजधानी कहाँ पर है? चेन्नई। गुरुजी केरल में क्या है? अरे केरल में केरलो है, खारो जेर केरलो है। अरे केरल को मसालों की नगरी कहते हैं। अरे क्या कहते हैं? अरे मसाले बहुत कड़वे होते हैं, मसालों की नगरी कहा जाता है केरल को। बहुत ही गजब। राजस्थान क्या है? अरे राजस्थान में धूल भरी आंधियां चलती है। भारत का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य राजस्थान है। गुरुजी गुजरात का सुपड़ा साफ कर दो। अरे गुजरात नाम आया तो इसका भी कुछ बता देता हूँ। गुजरात राज्य की भारतीय राज्यों में सर्वाधिक लंबी तटरेखा है। यदि आपको पूछे सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य कौन सा है तो आपको बिल्कुल किसी को बिना बताए बता देना है, गुजरात है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में प्रथम महिला आईपीएस अधिकारी कौन बनी? सरोजनी नायडू, किरण बेदी, इंदिरा गांधी, बछेंद्री पाल। भारत की प्रथम महिला आईपीएस कौन बनी रहे? आईपीएस बनी गुरुजी किरण बेदी बनी। कौन बनी? किरण बेदी। अरे किरण बेदी कभी मूवी आपने देखी होगी, नहीं देखी तो देख लेना। यदि आपको मैं पूछूं कि गुरुजी आज सरोजनी नायडू कौन ही? आज सरोजनी नायडू कौन ही? आप भारत की प्रथम महिला राज्यपाल बनी यूपी की। कौन बनी रहे? सरोजनी नायडू। गुरुजी इंदिरा गांधी कौन ही? आ इंदिरा गांधी भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री ही। भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी बनी। गुरुजी आप बछेंद्री पाल कौन ही?
भारत की प्रथम महिला जिसने माउंट एवरेस्ट पर अपना ध्वज लहराया, माउंट एवरेस्ट विजेता प्रथम पर्वतारोही आपकी बछेंद्री पाल थी। बहुत ही शानदार, मजा आ गया, मजा आ गया तो दबाकर लाइक और शेयर कर दो। निम्नलिखित में से कौन सी जातियां पशुचारण का कार्य करती है? बोरो, मसाई, पिग्मी या एस्किमो? राइट आंसर हो जाएगा पिग्मी। क्या हो जाएगा? पिग्मी। पिग्मी जातियां पशुचारण का कार्य करती है। ये कांगो बेसिन के देश में यानी इस क्षेत्र में निवास करती है। यहाँ पर बात करें हम बोरो की, तो बोरो जनजाति ये ब्राजील में पाई जाती है। कहाँ पर? ब्राजील में। मसाई, मसाई आपकी पूर्वी अफ्रीका में, पूर्वी अफ्रीका में पाई जाती है। और एस्किमो ये जनजाति ग्रीनलैंड और कनाडा में पाई जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं, वन्य जीव के कल्याण हेतु आरक्षित क्षेत्र को क्या कहते हैं? अभयारण्य, वन, राष्ट्रीय उद्यान या वनस्पति उद्यान? गुरुजी कंफ्यूज होगा उगा। अरे वन्य जीव कल्याण हेतु आरक्षित क्षेत्र को राष्ट्रीय उद्यान कहा जाता है। क्या बोला जाता है? राष्ट्रीय उद्यान। गुरुजी जरो अभयारण्य कहीं है, इको सुपड़ो साफ करो। अरे अभयारण्य में क्या होता है? यहाँ पर वन्य जीव विचरण करते हैं बेचारे। हाँ, वन में रहने वाले जीव अभयारण्य में रहते हैं। वन क्या होता है गुरुजी? वन क्या होता है? वन वे होते हैं जहाँ किसी प्रकार के अलग-अलग प्रकार के वृक्ष पेड़ पौधे पाए जाते हैं, वो होता है वन। और जहाँ वन्य जीव विचरण करते हैं वो होता है अभयारण्य। राष्ट्रीय उद्यान होता है वन्य जीव कल्याण हेतु आरक्षित क्षेत्र, यह संरक्षित आरक्षित क्षेत्र होता है राष्ट्रीय उद्यान। और वनस्पति उद्यान क्या होता है? वनस्पति उद्यान वे होते हैं जिनसे हम वनस्पति प्राप्त करते हैं, फल प्राप्त करते हैं। क्या प्राप्त करते हैं? फल। अगला प्रश्न देखते हैं, 1 दिसंबर किस रूप में मनाया जाता है? भारतीय नौसेना दिवस, यूनिसेफ डे, विश्व एड्स दिवस या बाल दिवस? तो बिल्कुल राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। 1 दिसंबर को विश्व एड्स दिवस मनाते हैं। भारतीय नौसेना दिवस कब मनाते हैं गुरुजी? 4 दिसंबर को मनाते हैं। कब मनाते हैं? 4 दिसंबर को। और यूनिसेफ डे कब मनाते हैं बताओ देखें, कब मनाते हैं रे यूनिसेफ डे? कौन बताएगा कमेंट बॉक्स में। और बाल दिवस कब मनाते हैं? 20 नवंबर को। कब मनाते हैं? 20 नवंबर को। अगला प्रश्न देखते हैं, दो धातु का, दो धातु का सोल्डरन किसके गुण के कारण संभव है? श्यानता, परासरण, आसंजन, पृष्ठीय तनन या पृष्ठीय तनाव। तो दो धातु का सोल्डरन ओसजन गुण के कारण संभव है या आसजन। सी आपका राइट हो जाएगा। ये साइंस का प्रश्न है। अगला प्रश्न देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस किस दिन मनाया जाता है?
21 जुलाई, 23 अप्रैल, 21 सितंबर या 21 जून। राइट आंसर हो जाएगा मेरे बब्बर शेरू, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस आपका 21 जून को मनाया जाता है। गुरुजी डी हमारा राइट आंसर है। 23 अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया जाता है? गुरुजी 23 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस मनाया जाता है। एग्जाम में पूछा गया कई बार। हाँ ठीक है। 21 सितंबर को, 21 सितंबर को विश्व शांति दिवस मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? विश्व शांति दिवस। अगला प्रश्न देखते हैं। 1505 में भारत के पहले पुर्तगाली वाइसराय द्वारा किस किले का निर्माण करवाया गया? राइट आंसर हो जाएगा सेंट एंजेलो फोर्ट। ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। 1505 में प्रथम पुर्तगाली वाइसराय फ्रांसिस्को डी अल्मीडा के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया। अगला प्रश्न देखते हैं, तेरहवां संवैधानिक संशोधन का संबंध किससे है? मुद्रा विनिमय, वित्त आयोग, पंचायती राज, भारतीय रिजर्व बैंक। तेरहवां संविधान संशोधन कब हुआ? उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ गुरुजी। कब हुआ? उन्नीस सौ तिरानवे में। ग्यारहवीं अनुसूची पंचायती राज से संबंधित है। किससे संबंधित है? पंचायती राज से। बहुत ही अच्छा। वित्त आयोग, वित्त आयोग की बात करें तो वित्त आयोग का गठन अनुच्छेद 280 में है और भारतीय रिजर्व बैंक का 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को राष्ट्रीयकरण हुआ था। भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को हुआ। अगला प्रश्न देखते हैं, लोक लेखा समिति में कितने सदस्य होते हैं? तो बिल्कुल बेसिक है, 28 सदस्य होते हैं। कितने होते हैं? 28। मुझे ये बताओ, किस लोकसभा में सदस्यों की संख्या 20 है? राजस्थान में कितने लोकसभा सदस्य? 25 है। राज्यसभा के कितने? 10 सदस्य हैं। और 20 सदस्य किस राज्य में लोकसभा के? तो ये केरल में। कहाँ पर है? केरल में लोकसभा के 20 सदस्य है। अगला प्रश्न देखते हैं, वन्य जीव के कल्याण हेतु आरक्षित क्षेत्र को क्या कहते हैं? अभ्यारण्य, वन, राष्ट्रीय उद्यान या वनस्पति उद्यान? तो आरक्षित क्षेत्र को राष्ट्रीय उद्यान कहते हैं। प्रश्न शायद रिपीट हो गया है, फिर भी आपका गलत आंसर आ रहा है, डूब मरो पानी में। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत के वे कौन से एकमात्र दूसरे उपराष्ट्रपति है जिन्होंने एस राधाकृष्णन के बाद दूसरी अनुक्रमित अवधि में पद प्राप्त किया? राइट आंसर हो जाएगा सी, एम एच अंसारी। ये बारहवें राष्ट्रपति है। इनका कार्यकाल 2007 से 2017 तक है। इन्होंने एस राधाकृष्णन के बाद अनुक्रमित अवधि में ये प्राप्त किया।
के आर नारायण, ये कौन है? ये पहले दलित राष्ट्रपति बने थे, पहले दलित राष्ट्रपति, ध्यान रखना। इनका कार्यकाल उन्नीस सौ बानवे से संतानवे तक रहा। यहाँ पर मैं बात करूँ बी एस शेखावत यानी भैरू सिंह शेखावत की, ये आपके ग्यारहवें उपराष्ट्रपति थे, ग्यारहवें उपराष्ट्रपति थे 2002 से लेकर 2007 तक। जब आप स्कूल में पढ़ते थे उस समय ये उपराष्ट्रपति थे। यहाँ पर शंकर दयाल शर्मा की बात करें तो ये भारत के आठवें उपराष्ट्रपति थे। इनका कार्यकाल उन्नीस सौ सत्तासी से उन्नीस सौ बानवे तक। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रसिद्ध समाज सेविका मेधा पाटेकर किस आंदोलन से संबंधित है? बेटी बचाओ आंदोलन, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, नर्मदा बचाओ आंदोलन, आई भूमि का परीक्षण, टाइगर बचाओ। राइट आंसर भी हो जाएगा नर्मदा बचाओ आंदोलन। ये समाज सेविका है मेधा पाटेकर। और टाइगर बचाओ आंदोलन, इसका संबंध है कैलाश सांखला से। किसे है? कैलाश सांखला से। अगला प्रश्न है, राइडर कप किस खेल का टूर्नामेंट है? तो ये आपका गोल्फ का है। किसका है? गोल्फ का। डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। और रणजी ट्रॉफी, रणजी ट्रॉफी आपका क्रिकेट का है। अगला प्रश्न देखते हैं, अधिकतम ऑक्सीजन किससे उपलब्ध होती है? रेगिस्तान से, हरे जंगल, घास के मैदान। अधिकतम ऑक्सीजन किससे मिलती है ये बताओ मुझे। देखें राइट आंसर क्या हो जाएगा? पादप पलवक पुंज से मिलती है। डी आपका राइट हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया, मेरे सभी कॉन्स्टेबल जाग जाएं नींद से। कुछ विद्यार्थियों को पढ़ते पढ़ते नींद आने लग गई होगी कि गुरुजी नहीं थकते, मैं नहीं थकूंगा तो आपको भी नहीं थकना। आप तो जवान हो, भावी सिपाही हो, आपको तो थकना ही नहीं है। कान्हा नेशनल पार्क कहाँ पर स्थित है? बिहार, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश या तमिलनाडु? कान्हा नेशनल पार्क आपका है मध्य प्रदेश में। कहाँ पर है? एमपी में है गुरुजी। बहुत ही बढ़िया। बिहार में कौन सा है? बिहार में, बिहार में आपका कैमूर वन्य जीव अभ्यारण्य। आंध्र प्रदेश में कौन सा है? आंध्र प्रदेश में है पारवाल वन्य जीव अभ्यारण्य। तमिलनाडु में कौन सा है? तमिलनाडु में है इंदिरा गांधी वन्य जीव अभ्यारण्य। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि पुराना किला किसने बनवाया? अकबर ने, शेरशाह सूरी ने, औरंगजेब ने या बाबर ने? पुराना किला बनाया शेरशाह सूरी ने, बेचारा शेरशाह सूरी। हाँ, अकबर ने क्या किया गुरुजी? अकबर ने बहुत कुछ कांड किया। अकबर ने शुरुआत पर जीत की खुशी में पंद्रह सौ इकहत्तर में, कब रहा? पंद्रह सौ इकहत्तर में फतेहपुर सीकरी में शाही महल का निर्माण करवाया। औरंगजेब का कांड करियो? औरंगजेब ने बीबी का मकबरा का निर्माण करवाया। अरे औरंगजेब तो बहुत ही दीवाना था, अपनी बीवी का मकबरा बनाया औरंगाबाद महाराष्ट्र में। बाबर ने क्या किया? बाबर ने सर्वप्रथम भारत पर 1526 में अटैक किया। और बाबर ने पहली बार कौन सी पद्धति, कौन सी नीति अपनाई इसने? तुल कौन सी पद्धति अपनाई? तुगलुमा युद्ध नीति अपनाई थी। और सबसे पहले भारत में तोपखाने का इसने प्रयोग भी किया था। बिल्कुल। अगला प्रश्न देखते हैं, चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन कहाँ व्यतीत किए? इतना बड़ा सम्राट, अरे इतना बड़ा चंद्रगुप्त मौर्य सम्राट अंतिम दिन इसने कहाँ बिताए? पाटलिपुत्र, थानेश्वर, कांची या श्रवण बेलगांव? राइट आंसर हो जाएगा श्रवण बेलगोला। बिल्कुल डी आपका राइट आंसर हो जाएगा, श्रवण बेलगोला में अपने जिंदगी के, अपने जीवन के अंतिम दिन बिताए। पाटलिपुत्र में क्या हुआ गुरुजी? पाटलिपुत्र में दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व बौद्ध संगति, तीसरी बौद्ध संगति हुई थी, यहाँ पर ध्यान रखना। थानेश्वर में क्या हुआ? ये वर्धन वंश की राजधानी थी थानेश्वर। कांची, कांची की बात करें तो कांची के कैलाश मंदिर, कांची में कैलाश मंदिर है प्रसिद्ध, जिसका निर्माण नरसिंहवर्मन द्वितीय ने करवाया था। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्न में से मैं हर चीज, हर ऑप्शन के बारे में कुछ ना कुछ आपको बताता हुआ आगे बढ़ूंगा ताकि आपका जीके बहुत ही मजबूत हो जाए। निम्न में से क्या लैंगिक जनन का रूप है? खंडन, उभयलिंगता, मुकुलन या विखंडन? राइट आंसर हो जाएगा उभयलिंगता, ये लैंगिक जनन का रूप है, भी आपका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, इंडिका का लेखक कौन है? मेगास्थनीज, फायान, सेल्यूकस या हेंगसोंग? इंडिका, इंडिका पुस्तक के लेखक है मेगास्थनीज। कौन है? मेगास्थनीज। ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। बहुत ही शानदार। सेल्यूकस कौन था रे? अरे सेल्यूकस कौन था? जब सिकंदर भारत आया ना, सिकंदर, सिकंदर, सिकंदर का आपने नाम सुना होगा, सिकंदर का सेनापति था सेल्यूकस। इसका कौन था? सेनापति था बहादुर जाबाज सेनापति था। हेंगसांग, गुरुजी हेंगसांग कौन हो? इसके मैंने आपको बताया कि जितने ऑप्शन दिए हुए हैं मैं सारे किसी ना कुछ ना कुछ आपको बताऊंगा। हेंगसांग, हेंगसांग के बारे में बताऊं तो ये चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल के समय चीनी बौद्ध यात्री था। ये चीनी बौद्ध यात्री था और चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में ये भारत आया था, ध्यान रखना। हाँ गुरुजी कौन आया है? हेंगसांग। हेंगसांग ने अपनी यात्रा का वृत्तांत अपनी एक पुस्तक सीयू, बिल्कुल अपनी पुस्तक में इसने पूरा वर्णन किया था। अगला प्रश्न देखते हैं। पानी में गिल घुलती हुई, पानी में घुली हुई कौन सी गैस उसे क्षारीय बनाती है? Ammonia, sulphur dioxide, hydrogen, carbon dioxide, C O two. गुरुजी थाने साइंस आवे कि अरे साइंस आवे मन, बहुत बढ़िया। राइट आंसर हो जाएगा अमोनिया। कौन सी गैस? अमोनिया। अमोनिया गैस पानी में घुली होने पर क्षारीय बनाती है। कार्बन डाइऑक्साइड, गुरुजी थाने साइंस आवे तो कार्बन डाइऑक्साइड को सूत्र बताओ, सी ओ टू है। इसका प्रयोग किसमें करते हैं ये भी बता देता हूँ, अग्निशामक यंत्रों में किया जाता है। आग बुझाने वाले जो यंत्र होते हैं ना उसमें कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग करते हैं। गुरुजी हाइड्रोजन के बारे में बताओ, इसको सूत्र बताओ, एच टू हाइड्रोजन। इस हाइड्रोजन गैस को भविष्य का ईंधन भी कहा जाता है। क्या बोलते हैं? बिल्कुल फ्यूचर का इंजन इसे, ईंधन इसे बोलते हैं।
सल्फर डाइऑक्साइड SO2, ये इसका सूत्र होता है। सल्फर डाइऑक्साइड तेल शोधक कारखानों में प्रदूषण के रूप में सल्फर डाइऑक्साइड का जो प्रदूषण जो निकल प्रदूषण में जो गैस निकलती है ना कारखानों में, वो आपकी सल्फर डाइऑक्साइड निकलती है। बहुत ही बढ़िया। अगला प्रश्न देखते हैं, डिस्कवरी ऑफ इंडिया किसने लिखी? Mahatma Gandhi, Jawaharlal Nehru, APJ Abdul Kalam, Bal Gangadhar Tilak. Discovery of India के लेखक है जवाहरलाल नेहरू, भी आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रथम महासचिव कौन था? कौन था रे? त्रिवेगली। कौन था? त्रिगेवली। डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष, लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो इसके प्रथम अध्यक्ष थे गणेश वासुदेव मालवणकर। बिल्कुल सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। गुरुजी नीलम संजीव रेड्डी गुणा, नीलम नीलम संजीव रेड्डी चौथी लोकसभा के अध्यक्ष थे, ये चौथी लोकसभा के अध्यक्ष थे बिल्कुल। और हुकुम सिंह ये तीसरी लोकसभा के अध्यक्ष थे। और के एस हेगड़े ये आपके छठवीं लोकसभा के अध्यक्ष थे और ये आपकी पहली लोकसभा के थे। सारा बता दिया। ये लो अगला प्रश्न, सूर्य उदय और सूर्य अस्त के समय वायुमंडल में लालिमा किस कारण छा जाती है? जब सूर्य उदय होता है उस समय आप क्या शानदार नज़ारा रहता है, जब सूर्य अस्त होता है उस समय आप लालिमा देखोगे ना, मजा आ जाएगा। तो ये किसके कारण होती है? बिल्कुल प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। साइंस का प्रश्न है। प्रकाश का अपवर्तन क्या होता है गुरुजी? प्रकाश का अपवर्तन का मतलब है, जैसे मान लो कि आप पानी के अंदर पेंसिल डालोगे ना तो पेंसिल आपको मुड़ी हुई दिखाई देगी, या जो सिक्का है वो आपको ऊपर उठा हुआ देगा। तारों का टिमटिमाना, तारे हमें टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं, अरे ऐसे दिखाई देते हैं ना टिमटिमाते हुए, तो तारे टिमटिमाते थोड़ी है, वो हमें दिखाई देते हैं प्रकाश के अपवर्तन के कारण। एग्जाम में पूछा जाता है कॉन्स्टेबल में कि तारों का टिमटिमाना किसका उदाहरण है? प्रकाश के अपवर्तन का। बहुत ही बढ़िया। और प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश के परिवर्तन के कारण, परावर्तन के कारण क्या होता है? वस्तुओं का रंग निर्धारण होता है, दर्पण से प्रतिबिंब हमें दिखाई देता है। जैसे हम अपना चेहरा हम देखते हैं ना कांच में, तो वो प्रकाश के परावर्तन के कारण हमें दिखाई देता है। इसके अलावा उपग्रहों का चमकना, ग्रह उपग्रह जब चमकते हैं तो प्रकाश के परावर्तन के कारण। अगला प्रश्न देखते हैं, वृक्ष संवर्धन किसका अध्ययन है? राइट आंसर क्या हो जाएगा बताएं देखें। वृक्ष संवर्धन किसका अध्ययन है? वृक्षों और वनस्पति की खेती, बागवानी, पादप जीवन का विज्ञान, फसल उगाने की कला। राइट आंसर बताएं मेरे साथियों, मेरे भावी जवानों, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा?
डी आपका राइट आंसर हो जाएगा, फसल उगाने की कला। अगला प्रश्न देखते हैं, मानसून का कारण क्या है? राइट आंसर हो जाएगा हवाओं का मौसमी उत्क्रमण। ए आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, बहुत सारे साथी लाइव जुड़ चुके हैं, अभी क्लास को लाइक नहीं किया है, मज़ा नहीं आ रहा। किसी भी विधि के लिए सर्वोच्च न्यायालय का परामर्श मांगने का अधिकार किसका है? राष्ट्रपति, उच्च न्यायालय, राज्यपाल या उपयुक्त सभी? राइट आंसर क्या हो जाएगा? सर्वोच्च न्यायालय का परामर्श मांगने का अधिकार राष्ट्रपति का है। किसका है? राष्ट्रपति का। ए आपका राइट हो जाएगा। किस क्षेत्र में अधिकांश मौसम संबंधी गतिविधियां होती है? आयन मंडल, क्षोभ मंडल, समताप मंडल या क्षोभ सीमा? मौसम संबंधी गतिविधियां कहां पर होती है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्षोभ मंडल। बी आपका राइट हो जाएगा भाई। सारी मौसम द्वारा जितनी भी गतिविधियां हैं ये यहाँ पर होती है। आयन मंडल, आयन मंडल क्या होता है? इसकी ऊंचाई होती है साठ से ऊपर। संचार उपग्रह इसी मंडल में रहते हैं। समताप मंडल, समताप मंडल में अठारह से बत्तीस किलोमीटर इसकी ऊंचाई है। इसमें ताप हमेशा समान रहता है। और वायुयान आपके जो उड़ते हैं वो आपके समताप मंडल में उड़ते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, शाहजहां ने निम्नलिखित में से किस शहर में मोती मस्जिद बनवाई? दिल्ली, जयपुर, आगरा या अमरकोट? शाहजहां ने आगरा शहर में मोती मस्जिद को बनवाया था। किस शहर में? आगरा में। आगरा उत्तर प्रदेश में है। अगला प्रश्न देखते हैं, जो तत्व ऑक्सीजन पर प्रतिक्रिया नहीं करता, क्लोरीन, आयोडीन, हीलियम या नाइट्रोजन? बिल्कुल हीलियम। कौन सा गुरुजी हीलियम का सूत्र बताओ। हीलियम का एच ई क्या होता है? एल एच ई। नाइट्रोजन का एन टू, क्लोरीन का होता है सी एल। अब आयोडीन का क्या होता है बताओ, देखें आयोडीन का कौन बताएगा। आयोडीन की कमी से ध्यान रखना घेंघा या गलगंड रोग होता है। और यूरिया में छियालीस परसेंट नाइट्रोजन होती है। अगला प्रश्न देखते हैं, कंप्यूटर के प्रश्न अब आए हैं आपके सामने। निम्न में से सबसे तेज कौन सा है? सीडी रोम, रैम, रजिस्टर या केस? ये प्रश्न बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है और इस प्रश्न को घुमा फिरा कर एग्जामिनर हमेशा पूछता है, तो ये प्रश्न आपका गलत नहीं होना चाहिए भाई किसी भी हालत में। गुरुजी इसका कुछ बताओ। बिल्कुल बताऊंगा मैं, इसका सुपड़ा साफ करूंगा। सबसे तेज, बहुत ही शानदार आंसर बताएं, देखिए क्या हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा रजिस्टर। क्या हो जाएगा? सी आपका हो जाएगा रजिस्टर। ये आपकी सबसे तेज मेमोरी है रजिस्टर। और यदि आपको रजिस्टर ऑप्शन में नहीं दी गई है तो आपका राइट आंसर कैश हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Cache memory. तो ये दोनों चीज़ें आप ध्यान रखना, एग्जाम में पूछी जाती है। वही चीज़ बता रहा हूँ जो एग्जाम में पूछी जाएगी। अगला प्रश्न है कि ईडीपी क्या है? ईडीपी का पूरा नाम आपसे पूछा गया है, किसी को बताना मत। Electronic data part, electronic data personal, electronic data power, electronic data processing. Right answer बताना।
तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? इलेक्ट्रॉनिक डेटा प्रोसेसिंग, डी आपका कवर राइट आंसर हो जाएगा। मैंने इतने प्रश्न करवा दिए इस चैनल पर कंप्यूटर के, जिसने सारे वीडियो देखे, मुझे नहीं लगता कि कंप्यूटर का उसका कोई प्रश्न गलत होगा। गुरुजी फिर भी कोई प्रश्न बाहर से आ गया तो, यदि फिर भी बाहर से आ जाता है तो वो उस प्रश्न का आंसर कोई भी नहीं दे पाएगा। आप नहीं दे पाओगे तो उसका आंसर कोई विद्यार्थी नहीं दे पाएगा, देख लेना। अगला प्रश्न है कि ग्राफिकल यूजर एनवायरनमेंट में स्टैंडर्ड पॉइंटिंग के रूप में कौन सी डिवाइस का प्रयोग किया जाता है? कीबोर्ड, माउस, जॉयस्टिक या ट्रैक बॉल। राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा माउस। किसका प्रयोग करते हैं? माउस पॉइंटिंग डिवाइस है, बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, फ्लॉपी डिस्क किस प्रकार की मेमोरी से संबंध रखती है? फ्लॉपी डिस्क बताएं देखें। करेक्ट आंसर हो जाएगा एक्सटर्नल, बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, एक विंडोजा यूटिलिटी प्रोग्राम है जो अनावश्यक हिस्सों फ्रेगमेंट्स को पहचानता है और हटाता है और फाइलों तथा अप्रयुक्त डिस्क स्पेस को पुनर्व्यवस्थित करता है ताकि ऑपरेशन सिस्टम ढंग से हो सके, सिस्टम ढंग से हो सके। एक नंबर दे रखा है बैकअप, दो रखा, दो नंबर आपको दे रखा है डिस्क क्लीनअप, नंबर तीन सी है डिस्क और नंबर चार है रीस्टोर। इस प्रश्न का राइट आंसर देके कौन देता है? राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, डिस्क डी फ्रेगमेंटर, सी आपका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, वेबसाइट का एड्रेस निम्नलिखित में से कहलाता है? यूजर आईडी, यूआरएल, टाइम और उपयोग सभी। वेबसाइट में जो एड्रेस होता है, अपनी जो वेबसाइट है Study Exam Academy की वेबसाइट है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर जाएं, बहुत सारे आपको प्रश्न बिल्कुल फ्री में मिलेंगे, नोट्स वगैरह सारे कंप्यूटर के, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो वेबसाइट का एड्रेस क्या कहलाता है? ये आपका कहलाता है यूआरएल। क्या कहलाता है? यूआरएल। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, पेज अप डायलॉग बॉक्स के द्वारा निम्न में से क्या परिवर्तित किया जा सकता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, ऑल, सभी। अगला प्रश्न देखते हैं, एम एस एक्सेल में फॉर्मूला लिखने की शुरुआत किस संकेत से होती है? एम एस एक्सेल में हमें कोई भी फॉर्मूला लिखना है तो शुरुआत सबसे पहले किस संकेत से हमें करना पड़ेगा? बिल्कुल एक नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला है, एक विशेष स्लाइड है जो प्रेजेंटेशन की सभी स्लाइडों के लिए टाइटल और टेक्स्ट के फॉर्मेट एवं स्वरूप को नियंत्रित करती है। मास्टर, मेन, स्लाइड या उपयोग सभी। राइट आंसर हो जाएगा मास्टर। क्या हो जाएगा? मास्टर। अगला प्रश्न देखते हैं, कार्य पद्धति के आधार पर कंप्यूटर के प्रकार है डिजिटल, एनालॉग, माइक्रो या एक। कार्य पद्धति के आधार पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल डी आपका राइट आंसर हो जाएगा, डिजिटल और एनालॉग।
तो आज की क्लास में हमने टोटल सौ प्रश्न कवर किए। कितने किए रे गुरुजी? सौ प्रश्न किए। प्रश्न बहुत ही शानदार और जानदार लेके आया। मैंने पूरी जान की बाजी लगा दी इन प्रश्नों को लाने में कि विद्यार्थी का कोई प्रश्न गलत ना हो और एग्जाम के लेवल के प्रश्न है सारे, जितने भी पेपर पहले हुए हैं कॉन्स्टेबल के, उन सभी पेपरों का मैंने निचोड़ निकाला और फिर उसी के आधार पर ये प्रश्न तैयार किए ताकि विद्यार्थियों का आंकलन किया जा सके। आपका स्कोर कितना रहा है दोस्तों, सौ में से कितने आप राइट कर पाए हैं, मुझे कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएं। मैंने रीजनिंग के प्रश्न छोड़ दिए हैं, बिल्कुल अपनी वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर आपको इसकी सारे के सारे प्रश्न और पीडीएफ मिल जाएगी। धन्यवाद। जय हिंद, जय राजस्थान। लगे रहो, ऐसे ही आप मेहनत करते रहो, पढ़ो इनको तुम जी जान से, ज़रूर बनोगे कॉन्स्टेबल बड़ी शान से।